Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. तो कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैसेज चेक कर रही थी फ़ोन में क्योंकि पार्सल आया है अगेन, फ्रॉक आई है इसमें भी। पहले वाली जो आई थी ना उसी का ही पार्ट टू समझ लो, दो तीन अभी और आने हैं। किस लिए आ रहे हैं, कहाँ से आ रही हैं, सब चीज़ें डिटेल में बाद में शेयर करूँगी आप लोगों के संग। बाकी अभी तो मैं ही इतना कंफ्यूज हो रखी हूँ, पता नहीं क्या चीज़ मेरे को कंफ्यूज कर रही थी। मैं फ़ोन में वही चीज़ सॉल्व करने में लगी पड़ी थी। और आज मैंने बहुत दिनों बाद पहनी है साड़ी। ये साड़ी ना मेरी बहुत ज़्यादा फेवरेट है। इसका एक कलर मैंने सोचा है कि मैं मंगवाऊंगी जो आजकल ट्रेंड में है। और इन वाली साड़ियों का ना प्राइस भी बहुत ज़्यादा कम हो गया है। और मेरे को देखो इतनी अच्छी साड़ी पहन के आज क्या काम करने में लग पड़ी हूँ। मेरा ध्यान ना बार बार इस रूम में ही जा रहा था। अभी जितने दिन नहीं आती तब मेरे दिमाग में ये चीज़ नहीं आई कि मैं ऐसा कर लूँ। वो मेरी बहुत हेल्प करवा देती, मम्मी भी साथ में लग जाती, सब लोग मिल के करते तो बहुत जल्दी काम हो जाता, लेकिन दिमाग ही नहीं है, क्या कर सकते हैं। तो यहाँ पर सोफ़े पे आप देख सकते हो इतना सारा सामान है। इन सबको हटाती हूँ, सोफ़ों को जो है बाहर लेकर जाती हूँ ताकि सोफ़े अगर बाहर जाने भी हो, किसी को देने भी हो, कबाड़ी वाले भैया को भी देने हो तो फिर वो बाहर के बाहर चल जाए, मुझे उन्हें रोक के इसको बाहर ना निकालना पड़े। ये चीज़ मेरे दिमाग में है। और मैं ना बहुत ज़्यादा मतलब तंग आ चुकी हूँ। इन सोफ़ों पे मैं सारा सामान ला ला के रख देती हूँ। गंदे कपड़े इस पर रख दिए, धुले हुए कपड़े इस पर रख दिए, कोई एक्स्ट्रा सामान हुआ इस पर रख दिया। इवन दिया भी यही काम करने लगी है। तो बस इसको हटाती हूँ। एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जो ब्लैंकेट वगैरह सब उठा के रखती हूँ। अब तो कोई नहीं आने वाला घर पे, छुट्टियाँ ऑलमोस्ट बीत ही गई है, कोई नहीं आता। अन्नू भाई आते हैं और बस, और कोई नहीं आता जल्दी जल्दी इतना। तो अब नेहा भी आएगी तो नेक्स्ट ईयर आएगी, बीच में आएगी भी तो वो एक एक दो दो दिन के लिए आएगी, उसमें मेरे घर पे क्या ही रुकने का चक्कर रहेगा। तो देख सकते हो काफ़ी हद तक तो मैंने इस पर से सामान समेट ही दिया है और बाकी तो लगी पड़ी हूँ। दिया को देखो कपड़े ही चेंज करती रहती है। अभी इसने कुछ और पहना हुआ था, अभी मैंने इसको वीडियो में ही देखा कि इसने अब बदल भी लिया अंदर से, पता नहीं क्या क्या करती रहती है। अभी इसने मेरी लॉन्ग शमीज़ भी पहनी हुई थी, जो सूट के नीचे का अस्तर सा होता है ना, वो भी पहन के घूम रही थी अभी थोड़ी देर पहले तक। तो एक सोफ़ा तो टूटा ही पड़ा है बिल्कुल, फिर भी मैंने कहा एक कोई लेगा भी तो नहीं ना, टूटा हुआ क्यों ही क्यों ही लेगा कोई। तो इसके पीछे भी देखो काफ़ी सारा सामान गिरा पड़ा है, वो भी मुझे समेटना है। मुझे इतना गुस्सा आ रहा था ना, सच बताऊँ, इतनी मतलब छोटी-छोटी और अच्छी-अच्छी चीज़ें मुझे पीछे से मिल रही थी ना, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था। और हाँ, एक पार्सल वाली बात मैं आपको बताऊँ, कितने सारे फेक कमेंट थे जब मैंने पार्सल वाली बात शेयर की थी, ये पार्सल कहाँ से आया कहाँ से नहीं आया। इतने सारे फेक कमेंट्स थे, कोई कह रहा मैंने भेजा, कोई कह रहा मैंने भेजा, अरे दीदी आपको मिल गया, बहुत खुशी हुई, मैंने ही भेजा था। और एक मैडम तो बोलती हैं कि ये नेक दिल काम तो राखी ही कर सकती है। तो देखिए ये नेक दिल काम ना आपकी राखी ने नहीं किया है, ये मेरी मेहनत का फल ही है जो आ रहा है, मुझे पता, पता चल गया था। बाकी देखिए राखी ने ना तो पहले ये काम किया जब वो मेरे संग अच्छी थी या जब मेरे संग रहती थी, और ना ही वो अब कर सकती है। वो अपने लिए कर ले, वो ही बहुत है। मेरे लिए करने की किसी को कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे घर वाले हैं, मैं हूँ, मेरे रिलेटिव हैं, बाकी मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है, किसी के फेवर लेने की ज़रूरत ही नहीं है। तो झाड़ू मंगवाया मैंने दिया से, दिया फटाफट लेकर आ गई। और कुछ लोगों को ये बात बुरी लग सकती है, लेकिन मेरा एक्सपीरियंस ना बहुत बहुत बुरा है उसके साथ, उस लड़की के साथ। बहुत ही मतलब क्या ही बोलूँ, मैं बोलना तो बहुत कुछ चाहती हूँ, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा नॉर्मल होके जितनी बात कहनी होती है उतनी कह देती हूँ। लेकिन मेरा एक्सपीरियंस बहुत बुरा है, चाहे वो मैंने मेंटली दिया हो या फिर मैंने इमोशनली दिया हो या फिर मैंने फाइनेंशियली दिया हो, तो वो सब चीज़ में मेरा बहुत बुरा एक्सपीरियंस है, तो बुरा ही निकलता है। तो यहाँ पर मैं सारा क्लीन करने के मूड में हूँ, आज सफाई मूड में हूँ। साड़ी पहन के ससुराल में अपने सफाया करने में लगी पड़ी हूँ बिल्कुल। तो आज ना इतना सारा काम मैं करने में जो लग पड़ी हूँ ना, देखना कितना सुंदर लगने लगेगा घर। और स्पेशली ये वाला कमरा बहुत बहुत ज़्यादा फैला हुआ था, हद सी हो गई थी। ये ऊपर भी सामान दिख रहा है आपको, ये छोटी वाली जो अलमीरा सी बनी हुई है विंडो के ऊपर, खिड़की पे तो चलो रखा है जो रखा है, इसको भी मैं कवर करूँगी, कुछ वॉलपेपर लगा दूँगी। उस तरफ तो रखूँगी सामान, लेकिन यहाँ से दिखेगा नहीं, लगाऊँगी यहाँ पे भी कुछ ना, अभी खाली हो जाएगा ना। अभी सोफ़ा था ना तो उस पर चढ़ चढ़ के काम करने का मन नहीं करता था, अभी कुछ नहीं रखूँगी इस जगह पे। बाकी सोफ़ा देखो दोनों ही मैं बाहर तक लेकर आ, आ गई हूँ, एक ही दिखाया मैंने बाहर तक लाते हुए, लेकिन बहुत ही मशक्क़त के बाद मैं दूसरा लेकर आई हूँ। दूसरे सोफ़े में तो मुझे थोड़ी बहुत दिया की भी हेल्प लेनी पड़ी, लेकिन आज मैंने अकेले से काम कर डाला। ये देखो सोफ़े की हालत ना काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रखी है। नेहा के दहेज का सोफ़ा है ये, पता है आपको? I know नहीं पता होगा बिकॉज़ मैंने शायद कभी बताया ही नहीं, या बताया भी होगा स्टार्टिंग में ही बताया होगा। उस टाइम जब ये आए थे सोफ़े तो इतने सारे व्यूअर मेरे साथ नहीं जुड़े हुए थे। बिल्कुल स्टार्टिंग में देखोगे तो मेरे घर में सिर्फ चेयर टेबल है, वो भी नॉर्मल नॉर्मल सी, पुरानी पुरानी सी है। इस कमरे में कुछ भी नहीं था, इस वाले में नहीं, ये तो था ही नहीं, कमरा ही नहीं था, आँगन था। जो बाहर वाला कमरा जिसमें मैं रहती हूँ उसमें कुछ भी नहीं था। तो फिर नेहा के घर में जो है काम चला, बहुत सारा उसने काम करवाया। तो उसको थी दीवान की नीड, क्योंकि सोफ़ा तो नीचे है, ड्राइंग रूम उसका बना हुआ है, ये ऊपर उसके ड्राइंग रूम में ही लगे हुए थे, तो उस जगह पे अब दीवान है, क्योंकि उसमें काफ़ी सारा सामान आ सकता है, तो वो लग गया। तो सोफ़े चाहिए नहीं थे उसको किसी और को देने के बजाय, फिर मैंने कहा मुझे दे दे, मेरे को ज़रूरत है, मैं ख़रीदूँगी। तो फिर जीजा जी जो है ऑटो करवा के, ऑटो क्या टेंपू जो होता है नोएडा से जो यहाँ तक आ सकता था, उसमें ये सब सामान लेकर आ गए थे सोफ़ा, और ये फिर मेरे घर में तब से है।
देखो कितनी ज़्यादा हो रखी है, मेरे बाल भी गीले हो गए और मेरा गला, मेरा चेहरा आप देख के अंदाज़ा लगा ही सकते हो कितनी ज़्यादा गर्मी हो रही है। मैं टिक के बैठ गई हूँ क्योंकि थक गई थी। सोफे दोनों मैं उठा के ले गई हूँ और पहले क्या होता था ना, स्पेस काफ़ी होता था। अभी सोफ़ा कम बेड है ना तो कुछ नहीं हो सकता। इतने से स्पेस में से मैं निकाल नहीं पा रही थी, उठाया सोफ़ा और लेके गई बाहर तक। फिर बाहर से वो भारी वाली, प्लाई वाली जो है फोल्डिंग अंदर ला के मैंने लगा दी जहाँ पर उसको सेट करना था। गद्दे भारी भारी दो तीन दो तीन थे और काफ़ी भारी वाले गद्दे थे, वो भी उठा के अंदर रखे मैंने चादर समेत। तो अभी भी फिफ्टी परसेंट काम हुआ है, बाहर सोफे सेट हो गए, आप लोगों ने देख लिया, साफ़ सफ़ाई रह रही है अभी भी। और अंदर का पूरा ही कमरा फैला पड़ा है। देखती हूँ अभी मैं कर पाऊँगी कर पाऊँगी, वरना मैं कल ही करूँगी, क्योंकि मेरे को लग नहीं रहा मैं कर पाऊँगी। थोड़ा थोड़ा कोशिश करती हूँ। कुछ तो प्रेस के कपड़े वो प्रेस को भिजवाऊँगी ना तो थोड़ा पलंग खाली हो जाएगा। बाकी जल्दी जल्दी तय करके दिया की अलमारी में, कुछ मेरी अलमारी में लगा देती हूँ या कुर्सी पे ही रख के पहले तो ये गद्दे जो फैले हुए हैं ना, इनको समेटती हूँ। ये बिस्तर पे बिछ जाएँगे, बिस्तर खाली हो जाएगा तो ठीक रहेगा। गद्दों का ज़्यादा फैलेरा दिख रहा है मुझे। बाकी दो कुर्सियाँ छत पे से सर्दियों के टाइम नीचे आई थी, उनको भी छत पे ही पहुँचाऊँगी बाथरूम में ऊपर। बाथरूम भी भरा हुआ है, उसमें सामान रखा है बगल वाले भैया का। तो उनका सामान भी उनसे बोलूँगी हटाने को, क्योंकि मेरा बहुत सारा सामान मुझे ऐसा लग रहा है कि ऊपर जाएगा, कुर्सियाँ जाएँगी, झूला जाएगा मेरा तो फिर मैं बाथरूम में ही रखूँगी, बाहर नहीं रखूँगी, क्योंकि झूला बड़े पापा का ख़रीदा हुआ है, नव्या के लिए लिया था, फिर सोना का, सोना ने यूज़ किया, फिर दिया ने यूज़ किया तो अभी सनाया यूज़ करेगी, अभी थोड़ी बड़ी होगी तो मैं चाहती हूँ अभी वो चले, झूला काफ़ी चले तो ऐसे वेस्ट नहीं होने दूँगी उसको। बाकी खाली हो जाएगा ये वाला कमरा भी। सोफे भी बाहर मैंने इसलिए लगा दी हैं कि अगर किसी को लेने भी है, कबाड़ी वाले भैया को भी मैं दूँगी तो वो बाहर के बाहर चले जाएँगे, वरना यहाँ से किसी को रोक के यहाँ से निकाल के ले जाऊँ ना, बड़ा डिफ़िकल्ट लगता है। तो अभी सिमटा रहेगा बाहर का सब कुछ ना। मैं बहुत थक गई हूँ तो थोड़ा रेस्ट करूँगी, देखती हूँ। काम अभी अगर छेड़ा तो मैं वीडियो बनाऊँगी, अदरवाइज़ वीडियो ना बना के जल्दी से काम निपटाने की कोशिश करूँगी। आज मैंने किसी बच्चे को भी नहीं बुलाया कि चलो बुला लूँ, हेल्प हो जाए। मैं अकेले ही लगी पड़ी हूँ आज करने में। खाना वगैरह हो गया दोपहर का और बस मस्त अपना काम करने में लगी हुई हूँ।
तो अभी मैं आपसे बोल रही थी अभी मैं थोड़ा रेस्ट करूँगी, लेकिन मैं लग गई हूँ क्योंकि ध्यान ना बार बार वहीं जा रहा था। ये अलमारी के ऊपर जितने भी छोटे छोटे से डब्बे रखे हुए हैं सब में से सामान निकाल के डब्बे फेंक दूँगी। बहुत टाइम हो गया यार ऐसे इस तरीके से संभाल संभाल के चीज़ें रखने के चक्कर में भरा भरा सा कमरा हो गया है ये। तो इसको खाली मैं आपको दिखाऊँगी, जैसे पहले था ना वैसे दिखाऊँगी। और ये मैडम की स्माइल देखो, आती है स्माइल करके निकल लेती है। आएगी अभी, ये देखो दांत दिखा रही है आपको, टूटा हुआ दांत, खिड़की दिखा रही है और कटिंग भी करवा के बैठ गई। मुझे इसके लंबे बाल पसंद है, पता नहीं क्यों कटिंग करवाई तुमने, क्यों कराई?
तो दिया के ना मैं कुछ फ़ोटो शेयर करूँगी। जब ये दो साल की थी, इसके पापा गए गए थे, तब की फ़ोटो है, किसी काम के लिए चाहिए थी और घर पे ही शंकी ने बोला तो इसकी खींच के फ़ोटो भेज दे, मैं निकलवा लूँगा। और इसने फ़ोटो खिंचवाने में कितने ड्रामे किए थे वो आपको देखने को मिलेंगे। बाकी देखो मेरा काम चल ही रहा है, लगी पड़ी हूँ, लगी पड़ी हूँ। बेड सेट कर दिया है, गद्दे सारे सेट कर दिए, एक ही बचा रखा है ताकि वो अंदर यहाँ पे नीचे बिछा के खेलना हो तब भी खेल सके, अंदर बिछाना हो कमरे में तब भी बिछा सके। ठीक है, दिखाऊँगी अभी मैं सब कुछ प्रॉपर तरीके से दिखाऊँगी। फ़िलहाल तो मैं प्रेस के कपड़े निकाल रही हूँ धुले हुए कपड़ों में से, और ये मैडम अपना अलग ही पता नहीं क्या करने में लगी हुई है, अजीब ही कुछ कर रही है। कुछ अगर थोड़े बहुत मुझे लग रहा है नीचे गिर गए थे, गंदे हो गए हैं, तो फिर उनको वॉश करूँगी। स्कूल का बैग ना इसका फैला ही रहता है, एक भी कॉपी किताब नहीं है इसमें, पता नहीं इसमें कपड़े भर के, इसमें खिलौने भर के खेलती ही रहती है। पुराने बैग मैंने इसे बोला पुराने बैग यूज़ किया कर, वो नहीं करती, इसको नया ही बैग चाहिए जो इस टाइम पे रिसेंट में स्कूल में चल रहा है इसका। अब दो चार दिन ही बचे हैं, छुट्टियाँ ख़त्म होने वाली है और ये कमरा सेट हो जाएगा ना, मेरे को बड़ी राहत हो जाएगी। इसकी स्कूल की ड्रेस भी प्रेस होने के लिए दूंगी, दो चार जो भी है। मैं न्यू स्कर्ट भी लेकर आई हूँ इसकी, शर्ट्स तो है, बाकी देखती हूँ चाहिए होती है रोज़ रोज़। मैं पता है हाथ से कपड़े नहीं धोती, इस चक्कर में ना मशीन लगानी पड़ती है मुझको। तो देखती हूँ मेरे को ब्रश भी लेकर आना है और साबुन भी लेकर आना है। हाथ से कपड़े धोना स्टार्ट करूँगी, मशीन को छोड़ूंगी, क्योंकि शर्ट्स वगैरह तो रोज़ ही धोनी पड़ेगी इसकी ना, रोज़ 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 दो डेली धोनी पड़ेगी, इसकी वजह से लेकर आऊँगी मैं। और ये पता नहीं अपना क्या ही खेलने में लगी, डांट भी खा रही है मुझसे साथ के साथ और खेलने में भी लगी पड़ी है। और आज जैसे कि मैंने आपको बताया मौसम सही है, तब तो मैंने इसे यहाँ पे खड़ा भी कर रखा है, कम ही डांट रही हूँ मैं। अगर बहुत ज़्यादा गर्मी होती ना तो मैं इसको यहाँ इस कमरे में टिकने भी नहीं देती। मैं चाहती हूँ मतलब अगर मैं कोई काम कर रही हूँ, कम से कम ये तो टिक के पंखे में बैठे आराम करे, आराम से, बस वो ही नहीं करती। मैं जहाँ वहाँ पीछे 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 लगी रहती है। तो इतने सारे कपड़े देखो मैंने इकट्ठे कर डाले हैं, अभी और भी हो ही रहे हैं। बाकी आज मेरे को थोड़ी सी राहत सी दिख रही है कमरा खाली खाली करके, और भी चीज़ें निकालूंगी मैं। ये होम थिएटर वगैरह भी मम्मी ने दे रखा है, इसको निकालूंगी तो नहीं, लेकिन मम्मी से पूछूंगी इसका करना क्या है, क्योंकि चला नहीं पाती मैं ना, बिल्कुल भी नहीं चला पाती। शोर सा लगता है मुझे, सिर दुखने लगता है। इससे अच्छा तो रात को सुकून से ईयरफोन लगा के बैठ के तभी अच्छा लगता है। अभी तो मेरे को दिन विन में या सुबह के टाइम नहीं समझ में आता, कुछ भी समझ में नहीं आता, मन नहीं करता सच बताऊँ तो गाने वाने सुनने का। तो यहाँ पर बस इतने सारे कपड़े तो बिना प्रेस के हैं, ये अलमारी में लगेंगे, बाकी जो मेरे हाथ में वो प्रेस को जाएंगे। ऑलमोस्ट काम मेरा डन होने ही वाला है। ऊपर तकिए वकिए सब मैंने एकदम ऐसे ही रख दिए, वहाँ से भी सारा सामान निकालूंगी, अच्छे से पैक करके रखूँगी।
जो भी सामान है ना, जितना भी है, अलमारी भी जो है ना यहाँ की इस कमरे की, वो भी खाली करूँगी। तो वीडियो तो देखो कुछ ज़्यादा ही लंबी हो रही है तो इसको तो मैं यहीं पर थोड़ा सा रोकूँगी, बाकी कंटिन्यू करती हूँ मैं कल ये सारा काम कल की वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखना, फैमिली का ध्यान रखना और बच्चों का ख़ास तौर पे ध्यान रखिएगा, क्योंकि देखिए मौसम अभी थोड़ा सही है आज, फिर एकदम सडन गर्मी पड़ती है ना तो जी ख़राब वगैरह की प्रॉब्लम होती है, डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम होने लगती है। तो ध्यान रखिए बस, मौसम का असर अपने ऊपर कम ही होने दो। हर तरीके से वैसे तो रहने आना चाहिए, लेकिन फिर भी बदलता मौसम तो बहुत ही ख़राब होता है, बदलते इंसान भी और बदलता मौसम भी, दोनों ही हानिकारक ख़तरनाक होते हैं। तो देखिए मेरी लाइफ में भी कुछ कुछ लोग थे जो हानिकारक थे, ख़तरनाक थे, जा चुके हैं, बट लाइफ चल रही है अच्छी खासी ना, बढ़िया बढ़िया चल रही है।